आज हम पढ़ेंगे theorems on differentiation. Theorems on differentiation क्या हैं कि हम जो फर्स्ट प्रिंसिपल की मेथड से जो डेरिवेशन कर रहे हैं वो काफ़ी लॉन्ग लॉन्ग प्रोसेस है और काफ़ी हैस्टी प्रोसेस है। तो हम उस प्रोसेस को शॉर्ट कर लें कि अगर हम थ्योरम्स जनरेट कर लें और उन थ्योरम्स की मदद से आगे चल के हम वो फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड को छोड़कर एक थ्योरम अप्लाई कर दें। जैसे मैंने आपको एक थ्योरम ऑलरेडी ड्राइव करवाया था, that was कि अगर हमारे पास कोई भी एक नम एक्सप्रेशन आ जाए जिसके अंदर कोई ऊपर कोई एक्सपोनेंट हो और अगर उसको हम उसी एक्सप्रेशन के रिस्पेक्ट में, उसी वेरिएबल के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें तो सिंपल होता है कि आप उसका पावर नीचे ले आएँ और पावर में से वन माइनस कर लें। इसको हमने कहा था पावर रूल। तो ये वन ऑफ the theorem है जिसको हम पावर रूल कहते हैं। और एक और थ्योरम हमने डिस्कस किया था, अगर आप डेरिवेटिव कर रहे हो with respect to x variable of any constant function तो वो ज़ीरो होता है। It means उसमें एक्स नहीं है तो वो क्या होगा, कांस्टेंट कहलाएगा, क्योंकि एक्स में जो भी चेंज आएगा उस कांस्टेंट फंक्शन में चेंज नहीं आ सकता, तो वो ज़ीरो हो जाएगा। ये भी हमने जनरेट कर लिया था। और हमने एक और कंडीशन जनरेट कर ली थी कि अगर हमें डेरिवेटिव करना है किसका, a x plus b whole power n का, तो इसको हमने कैसे फर्स्ट प्रिंसिपल से जनरेट किया था, वो ये था कि पावर को नीचे ले आओ, a x plus b whole power n minus one, एक माइनस कर दो और अंदर वाले का भी डेरिवेटिव लेंगे पावर रूल की मदद से तो ए आंसर आएगा। ये हमने फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड की मदद से ये पावर जनरेट किए हैं रूल्स। और एक और मेथड था, एक और चीज़ थी डी और d x one upon a x plus b. तो अगर इसका डेरिवेटिव करना हो तो हमने क्या कहा था कि आपने और कुछ नहीं करना, ये हो जाएगा negative a upon a x plus b n minus n plus one. ठीक है, तो ये रूल्स हमने जनरेट किए थे। तो बात यहाँ पे ये आ जाती है कि ये जो पूरे चार रूल्स हमने जनरेट किए हैं, इनकी मदद से हम अगर इस तरह का कोई भी एक्सप्रेशन आए उसको हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। Let suppose ये हमारे पास आ गया एक्स पावर नाइन, अगर हम इसकी Differentiation करें तो ये आ जाएगा nine x power eight, power को नीचे ले आओ और पावर में से वन माइनस कर दो, और डी ओवर डी एक्स किसी भी कांस्टेंट फंक्शन का लेट सपोज आ जाता है यहाँ पे three y plus seven equals to, अच्छा अब यहाँ पे क्या होगा, याद रहे मैंने y को लिया है पर y just a constant है, अब y की जगह पे कोई और ले लें, रीज़न बताता हूँ क्यों। लेट्स सपोज मैं यहाँ पे ले लेता हूँ p, अब y की जगह मैंने क्यों लिया, क्योंकि हम हमेशा y equals to f of x रखते हैं। और जब y is equals to f of x हो जाता है it means y is already dependent on the x, अगर x में चेंज आएगा तो y में भी चेंज आएगा, तो it means y एक कांस्टेंट कंसिडर नहीं कर सकते थे हम। अगर कर लेते तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उस सिचुएशन में हम समझ रहे थे कि y एक जो है x का फंक्शन नहीं है। तो अगर हमने p ले लिया तो ये क्या हो जाएगा, दोनों ही कांस्टेंट फंक्शंस हैं तो आंसर ज़ीरो आ जाएगा, सिंपल। और इस तरह के फंक्शंस तो और भी सिंपल हो जाएंगे। Let suppose d over d x अगर मैं ले लेता हूँ three x plus seven whole power two, तो ये क्या होगा, जस्ट पावर को नीचे ले आओ, पावर में से माइनस कर दो एक तो वन बच जाएगा, टू में से वन माइनस हो गया, और थ्री एक्स प्लस सेवन का डेरिवेटिव खुद थ्री होता है, तो थ्री टू ज़ार सिक्स हो जाएगा, आंसर आ जाएगा आपका। इसी तरीके से इसकी एग्जांपल भी आप ले सकते हैं कि let suppose d over d x आपने लेना है वन अपॉन इसी फंक्शन का ले लें three x plus seven whole power two, तो ये क्या हो जाएगा simple negative two into three x plus seven whole power three हो जाएगा अभी, और जो इसका डेरिवेटिव है थ्री एक्स का तो वो थ्री हो जाएगा, टू इंटू थ्री सिक्स हो जाएगा। तो ये आपके डेरिवेटिव्स आ गए सिंपल। तो आपने पावर रूल यूज़ किया। अब आपको इनके इस, इन एक्सप्रेशंस को with the help of first principle method derivate करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने जस्ट थ्योरम्स जनरेट कर लिए हैं। ये चार थ्योरम्स हमने जनरेट कर लिए हैं और ये one of the very basic theorems हैं जो कि हमने रिसेंट वीडियोस में डिस्कस किए थे। या वीडियो आपको आपको पूरी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, एक एक सीक्वेंस के साथ आपको एक एक वीडियो मिलेगा। पावर रूल, फिर कांस्टेंट का फंक्शन, फिर आपको ये a x plus b whole power n binomial का जो भी फंक्शन होता है उसको डेरिवेट कैसे करेंगे और रेसिप्रोकल ऑफ बाइनोमियल किस तरह डेरिवेट होता है। अब हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ और थ्योरम्स जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं।